राजधानी में अवैध कॉलोनियों को लेकर साल दर साल सर्वे हो रहे हैं और हर बार ऐसी कॉलोनियों की संख्या बढ़ती जा रही है। शहर भर में डेढ़ साल में तैयार हो गई 250 कॉलोनियों की लिस्ट तैयार कर ली गई है। इन्हें नोटिस भेजने के लिए आदेश बनना शुरू हो गए हैं। पहली बार 20 कॉलोनियों को नोटिस भेजे जाएंगे। राजधानी में अवैध कॉलोनियों का निर्माण करने वालों के खिलाफ जिला प्रशासन की कार्यवाही जारी है। आठ कॉलोनाइजर को नोटिस देने के बाद हुजूर सहित अन्य क्षेत्रों की 250 कॉलोनियों के केस कलेक्टर कौशलेंद्र विक्रम सिंह के कोर्ट में पेश किए हैं, जिन्हें नोटिस भेजे जा रहे हैं। आखिर राजधानी में इतनी बड़ी संख्या में अवैध कॉलोनियां कैसे आई और अब कार्यवाही के बाद क्या इनमें रहने वाले लोगों को बसेरा छिन जाएगा? आपको सब कुछ विस्तार से बताते हैं, देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
अवैध कॉलोनियों पर सख्त हुई मोहन सरकार, नियमों को दरकिनार करना पड़ेगा भारी। प्रशासन ने 250 कॉलोनियां चिन्हित की, कॉलोनाइजर पर लिया जा रहा है एक्शन। कॉलोनियों में रजिस्ट्री और नामांतरण पर लगेगी रोक। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में नियमों को दरकिनार कर कॉलोनी डेवलप करने वालों के खिलाफ कार्रवाई जारी है। जिला प्रशासन ने 250 कॉलोनियां चिन्हित की है। जल्द ही नोटिस जारी होंगे। संतोषजनक जवाब न मिलने पर कॉलोनाइजर पर एक्शन लिया जाएगा। आठ कॉलोनाइजर को पहले ही नोटिस जारी किया जा चुका है। कलेक्टर का कहना है कि जिन लोगों ने अवैध कॉलोनियों में मकान बना लिए हैं, उनके मकान नहीं तोड़े जाएंगे, लेकिन इन कॉलोनियों को वैध करने के लिए अधिग्रहण किया जाएगा। जिन कॉलोनाइजर को नोटिस दिए जा रहे हैं, उनकी कॉलोनियों में रजिस्ट्री और नामांतरण पर भी रोक लगाई जाएगी। एक कॉलोनी बनाने के लिए कम से कम पाँच एकड़ जमीन होना जरूरी होता है। इससे पहले डायवर्जन कराना होता है। कॉलोनी बनाने के लिए रेरा और टीएनसीपी से नक्शा पास होना जरूरी है। इसके बाद ही वहां मकान बनाया जा सकता है। पास हुए नक्शे में प्लॉट से लेकर ड्रेनेज, पानी, बिजली, सड़क, खेलकूद आदि के लिए जगह होती है, लेकिन अवैध कॉलोनियों में इनमें से किसी नियम का पालन नहीं किया जा रहा है। ढाई सौ अवैध कॉलोनियों के केस, आठ कॉलोनियों में प्लॉट की रजिस्ट्री नामांतरण पर रोक। कलेक्टर कोर्ट से सभी को नोटिस जारी। मकान बेचने या प्लॉट खरीदने वालों को नहीं होगी परेशानी। ग्रामीण क्षेत्र में अवैध रूप से बनाई जा रही आठ कॉलोनियों में प्लॉट की रजिस्ट्री नामांतरण पर रोक लगाने के बाद तहसील के एसडीएम ने सर्वे में 250 अवैध कॉलोनियों के केस कलेक्टर कोर्ट में पेश कर दिया है। एसडीएम ने इन कॉलोनियों में विकास अनुमति, डायवर्जन, टीएनसीपी परमिशन सहित नगर निगम व पंचायत की अनुमति की जांच करने के बाद यह प्रकरण बनाए हैं। अब कलेक्टर कोर्ट से सभी को नोटिस जारी किए जा रहे हैं। कलेक्टर कौशलेंद्र विक्रम सिंह ने बताया है कि ऐसे लोग जिन्होंने यहां पर मकान बना लिए हैं या प्लॉट खरीद लिए हैं, उन्हें कार्रवाई से कोई दिक्कत नहीं होगी।
अवैध कॉलोनियों के रिक्त प्लॉटों को नीलाम करके कॉलोनी में जरूरी विकास कार्य कराए जाएंगे।
अवैध कॉलोनी के लिए हम लोग लगातार हमारे पास प्रकरण आ रहे हैं, संख्या बढ़ रही है, तो उन सभी को हम लोग दर्ज करके और अंतरिम आदेश पारित कर रहे हैं। मतलब 10 दिन के भीतर 250 आदेश हमारे।
इन कॉलोनाइजर्स को जवाब के साथ ही कॉलोनी निर्माण से जुड़े सभी दस्तावेज भी पेश करना पड़ेंगे। हालांकि शहर से लगे ग्रामीण क्षेत्रों में बनाई जा रही 80% से अधिक कॉलोनियों पर रोक लगाना तय है। यह कॉलोनियां कृषि भूमि पर बन रही है। कुछ ने डायवर्जन तो करा लिया है, लेकिन टीएनसीपी की अनुमति नहीं ली। अवैध कॉलोनियों का निर्माण करने वालों के खिलाफ जिला प्रशासन सख्त रवैया अपनाए हुए हैं। कलेक्टर कौशलेंद्र विक्रम सिंह ने कोर्ट में हुजूर सहित अन्य क्षेत्रों के 250 मामले पेश किए हैं, जिन्हें नोटिस भेजा जा रहा है। इससे पहले 8 अवैध कॉलोनाइजर को नोटिस थमाया गया है। अवैध कॉलोनी का निर्माण करने वाला कोई भी हो, सभी के खिलाफ प्रकरण बनाए जाएंगे। अगर किसान भी कॉलोनी का निर्माण करा रहे हैं तो वह भी कार्रवाई की जद में आएंगे। साथ ही किसानों से अनुबंध करके कॉलोनी काटने वालों पर भी आकलन किया जाएगा। दरअसल किसानों के साथ ज्वाइंट वेंचर में अवैध कॉलोनियों का निर्माण किया जा रहा है। कोलार तहसील में से अधिक कॉलोनियों में प्लॉटिंग की जा रही है। यहाँ पर बिना किसी अनुमति के छोटे-छोटे प्लॉट काट कर बेचे जा रहे हैं। इसके अलावा Karod, Bairasia road, Raisen road, Narsinghgarh road, Mauri Bairagarh, Bairasia में बड़े पैमाने पर अवैध कॉलोनियों का निर्माण किया जा रहा है। दरअसल साल 2022 में हुए पिछले सर्वे के मुताबिक भोपाल जिले में कुल 576 अवैध कॉलोनियां मिली थी। इनमें से 31 दिसंबर 2016 से पहले बनी 221 कॉलोनियों को वैध श्रेणी में रख दिया गया। बाकी 255 पर दिसंबर 2023 तक एफआईआर दर्ज कराई गई। लेकिन अब हाल ही में जब नए सिरे से सर्वे शुरू किया गया तो 300 से ज्यादा नए अवैध कॉलोनियां और मिल गई है। सर्वे अभी जारी है, ऐसे में इनकी संख्या बढ़ सकती है। इधर नए सर्वे और कार्रवाई की संभावना के बीच इन कॉलोनियों में प्लॉट बेचने का तरीका बदला गया है। कम कीमत, आसान किस्तों पर डायवर्जन युक्त प्लॉट के बोर्ड गायब हो गए हैं या अस्थायी रूप से बनाए गए ऑफिसों में ताले लगे हैं। रजिस्ट्री में करीब 20% गिरावट आई है। पहले जहां रोजाना 300 रजिस्ट्री हो रही थी, वह गिरकर 240 हो गई है। हुजूर क्षेत्र में अयोध्या नगर से सटे इलाके में जगह जगह खदानों को पाटकर कॉलोनी काटी जा रही है। अयोध्या जी सेक्टर से अरेहड़ी गांव के पास प्लॉटिंग हो गई है, वहीं मकान भी बन गए हैं। इसी तरह अयोध्या नगर फेज 5 से अरेहड़ी गांव के बीच में हताई खेड़ा डैम के बैक वाटर की दूसरी तरफ खदान को पाटा जा रहा है। इसे लाल मिट्टी से भर दिया गया है।
इसरो और खेजड़ा गांव के बीच में कई कॉलोनी ऐसी कट रही है जहां पहुंच मार्ग तक नहीं है। बारिश में यहां तक पहुंचना मुश्किल है। एक कॉलोनी ऐसी मिली जहां सड़क के बीच ही कई ट्रांसफार्मर लगा दिए हैं और प्लॉटिंग कर दी गई है, जबकि इनके लिए बाकायदा अलग जगह होनी चाहिए। पिपलिया जाहिरपेर के पहले भानपुर बाईपास रोड पर खेजड़ा बरामद में जगह जगह अवैध प्लॉटिंग है। यहां पर खेत से लेकर बरसाती नाले तक की जमीन पर प्लॉटिंग हो रही है। कलेक्टर ने यहीं पर छह नई कॉलोनियों को नोटिस भी भेजा है। यहां रजिस्ट्री पर भी रोक लगाई गई है।
राजधानी भोपाल में अवैध कॉलोनियों की संख्या में लगातार बढ़ोतरी देखी जा रही है, जिसके बाद से जिला के कलेक्टर कौशलेंद्र विक्रम सिंह ने सख्त से सख्त कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। अभी तक कई सारे अवैध कॉलोनियों को चिन्हित कर लिया गया है, जिसके बाद से एसडीएम की टीम लगातार इन अवैध कॉलोनियों की जांच कर रही है। जिला कलेक्टर के निर्देश के द्वारा कम से कम पाँच एकड़ जमीन होना चाहिए एक वैध कॉलोनी बनाने के लिए। पीने की पानी की सुविधा, बिजली और खेल कूद मैदान जैसे कई सारी चीजें होती है जो एक वैध कॉलोनी में होती है। अगर ये सारी चीजें किसी कॉलोनी में नहीं मिलती है तो उसे अवैध कॉलोनी घोषित कर दिया जाता है। राजधानी भोपाल में ऐसे कई सारी अभी तक जो है जिला कलेक्टर द्वारा जो है अवैध कॉलोनी घोषित कर दिए गए हैं, जिसके बाद इन पर कार्रवाई करने जा रही है जिला कलेक्टर की टीम। अब देखने वाली बात यह होगी कि जिस भी लोगों को ये नोटिस दिया गया है वह इस पर जवाब कब देते हैं और जिला कलेक्टर के द्वारा अब आगे क्या कार्रवाई की जाएगी। कैमरा पर्सन शाहिद खान के साथ रंजन भगत, भोपाल।